बिग वोज सीजन 13 शो एक रेल्टी शो है और शायद यही वज़ा है कि लोगों को ये शो बहुत पसंद आ रहा है जिस वज़ा से बिग वोज सीजन 13 TRP के मामले में सब से आगे निकल चुका है लेकिन वही खबरे आ रही है कि विग वोज का ये शो पूरी तरह बाइस्ट शो है और सदस्यों के साथ कई तरह के बेदवाब होते हैं जी हाँ ऐसा हम इसलिए कह सकते हैं क्योंकि आपने ये देखा होगा कि अक्सर सिदार्थ और आसिम की लड़ाई के बीच में दोनों एक दूसरे को धका मारते हुए नजर आते हैं लेकिन बिगवास के घर में फिजिकल होना आलाउट नहीं है उसके बाद भी बिगवास इन दोनों को टोक कर शान्त हो जाते हैं लेकिन बिगवास के रूल्स के मताबिक धका देने वाले सदस्यों को उसी वक्त घर से बाहर का रास्ता दिखाना होता है हलाकि बिग बॉस के शो को लेकर ऐसे सवाल पहले भी कई वार उठ चुके हैं लेकिन इस बार ये साबित होता नजर आ रहा है दरसल विशाल आदित्य सिंग जो कि बिग बॉस के शो में अब तक बने हुए है उनको लेकर एक बड़ी खबर सामने आ रही है आपको बता दें विशाल आदित्य सिंग की वोटिंग लाइन बंद कर दी गई है और ऐसा भी नहीं कि ये वोटिंग लाइन सभी सदस्यों की बंद की गई हो बलकि सिर्फ विशाल आदित्य सिंग की ही वोटिंग लाइन बंद की गई है एक हबर सोशल मीडिया पर बड़ी तेजी से वायरल हो रही है और विशाल के फैंस सोशल मीडिया पर विशाल अदित्य सिंगा सपोर्ट करने के लिए रुक्येश्ट कर रहे है और साथ ही बिग बॉस शो के खिलाफ एक हैश्टेक भी ट्रेंड करवा रहे है जो कि बाइकॉट बिग वॉस है जी हाँ सबी फैंस बिग वॉस के मेकर्स पर सवाल भी उठा रहे है उनका कहना है कि मेकर्स विशाल को जानबूज कर फाइनल में नहीं जाने दे रहे है इतना ही नहीं फैंस ये भी कह रहे हैं कि बिग वोस सीजन 13 बैन किया जाए वहीं इस पूरे मामले पर आपकी कह रहा है हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और साथ ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल रपन न्यूज को ताकि आप से मिसना हो हमारा कोई भी लेट अब्सक्षब करें है